Hello student, very good morning to all of you. Biology की आज की क्लास में हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका नाम है Human Reproduction. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला टॉपिक है मानव में लैंगिक जनन। तो देखिए, सभी स्तनियों, मानव क्या है, स्तनी है, मैमल्स है, है ना। तो सभी स्तनियों में मादा व नर जंतु अलग-अलग होते हैं। जब हम क्लास इलेवेंथ में लोअर एनिमल्स के बारे में पढ़ रहे थे तो हमने पढ़ा था कि कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जिनमें कि मेल और फीमेल पार्ट जो होता है एक ही शरीर में होता है, कुछ एनिमल्स में होता है ना। लेकिन जब हम ह्यूमन की बात करेंगे तो ह्यूमन क्या है, मैमल्स है। तो ह्यूमन को छोड़कर जितने भी मैमल्स हैं, जितने भी स्तनी हैं, उनमें क्या होता है, मादा जनन अंग और नर जनन अंग जो होता है वो अलग-अलग एनिमल्स में होते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि मादा और नर जंतु अलग-अलग होते हैं। ठीक है, तो देखिए मनुष्य में स्पष्ट लैंगिक द्विरूपता भी पाई जाती है, यानी कि, अ, स्त्री और पुरुष को देखकर भी हम पता लगा सकते हैं कि हाँ ये स्त्री है और ये है पुरुष। ओके, यानी कि स्त्री और पुरुष में नर और मादा जननांग होते हैं। क्योंकि ये जरायु जंतु यानी कि प्लेसेंटल एनिमल्स होते हैं, इसलिए अंडे के निषेचन से लेकर निषेचित अंडे से भ्रूण तथा बाद में शिशु के निर्माण तक की सभी क्रियाएं स्त्री के शरीर के अंदर ही होती हैं। मनुष्य कैसा जंतु है? प्लेसेंटल एनिमल है, जरायु जं-, जंतु है। इसलिए जो भी अंडे का निषेचन होगा यानी कि फर्टिलाइजेशन जो होता है अंडे का, और इसके अलावा फर्टिलाइज्ड अं-, अंडा जो होता है फिर कैसे, क्या बनता है, एम्ब्रियो में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, एम्ब्रियो और वृद्धि और विकास करता है और इसके पश्चात वो एक शिशु का निर्माण कर देता है। तो ये सभी जो क्रियाएं होती हैं वो कहाँ होती हैं, स्त्री के शरीर के अंदर होती हैं। अब हम देख लेते हैं स्त्री और पुरुष के कुछ सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स के बारे में। देखिए, पीयूष ग्रंथि होती है हमारे शरीर में, तो पीयूष ग्रंथि से एक हार्मोन होता है जिसे बोलते हैं जनद प्रेरक हार्मोन, जो कि 11 से 13 वर्ष की उम्र में बालिकाओं में रजोधर्म तथा अंडाशय और उसके सहायक अंगों के विकास को प्रेरित करने लगता है। ठीक, तो इससे क्या होता है, इससे जो होता है स्तनों का विकास होता है। इसके अलावा बाह्य जननांगों का समुचित विकास होता है, श्रेणी भाग चौड़े होने लगते हैं और मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि मासिक स्राव और ओस्ट्रस साइकिल जो होता है वो स्टार्ट हो जाता है।
फिर देखिए, अंडाशय के अंदर पुटिकाओं में, अंडाशय के अंदर जो होती हैं फॉलिकल्स उपस्थित होते हैं, इसमें से एस्ट्रोजन्स नामक हार्मोन जो है वो स्रावित होने लगता है। और इस एस्ट्रोजन नामक हार्मोन के कारण यौवन जो है, यौवन अवस्था आ जाती है, यानी कि एक बाल्यावस्था से फिर यौवनावस्था स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो एस्ट्रोजन हार्मोन जो होता है इसे हम बोलते हैं मादा हार्मोन भी इसे कहा जाता है। नेक्स्ट है पुरुष के गौण लैंगिक लक्षण, ये secondary sexual characters of man. तो पुरुषों में जो प्यूबर्टी होती है, यौवनावस्था होती है, इसका प्रारंभ होता है पंद्रह से अठारह वर्ष में। ठीक, तो उससे क्या होता है, पुरुषों में क्या बदलाव आते हैं, शरीर जो होता है इनका अधिक मजबूत पेशीयुक्त सुडौल हो जाता है, अधिक शक्तिशाली हो जाते हैं, कंधे अधिक चौड़े हो जाते हैं और इनकी जो है वृद्धि के कारण इनकी लंबाई भी काफी तेजी से बढ़ने लगती है। चेहरे पर मूछ और बाद में दाढ़ी के बाल निकलने लगते हैं। आवाज में काफी परिवर्तन आता है, आवाज जो होती है वो भारी हो जाती है और इनकी दृढ़ता में भी काफी वृद्धि हो जाती है। ठीक है, फिर देखिए वृषणों में यानी कि टेस्टिस में बनने वाले जो नर हार्मोन होते हैं, जिसको कहा जाता है टेस्टोस्टेरोन, मादा हार्मोन हमने अभी पढ़ा है ना एस्ट्रोजन्स, तो इसका जो है बनना प्रारंभ हो जाता है और 20 वर्ष की आयु तक ये अधिक मात्रा में स्रावित होते हैं, जिससे कि अनेक शारीरिक लक्षणों में परिवर्तन आने लगता है। नेक्स्ट हेडिंग है नर जनन तंत्र यानी कि male reproduct male reproduction system. देखिए, नर में जनन कोशिकाओं का उत्पादन करने वाले अंग तथा जनन कोशिकाओं को निषेचन के स्थान तक पहुँचाने वाले अंगों को ही संयुक्त रूप से बोलते हैं नर जनन तंत्र। तो मानव तंत्र में क्या होता है, एक जोड़ी वृषण होता है, टेस्टिस होता है और इसके अलावा अन्य कई सहायक अंग होते हैं। टेस्टिस क्या होता है, वृषण मनुष्य में ये एक जोड़ी होते हैं और सैक, सैक्रोटल सैक में स्थित होते हैं। यहाँ पे शुक्राणुओं का निर्माण होता है, है ना, और यहीं से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का उत्पादन होता है। ये जो हार्मोन होता है टेस्टोस्टेरोन, ये नर में शुक्राणु यानी कि स्पर्म के उत्पादन के नियंत्रण के अतिरिक्त ये बॉयज में, लड़कों में यौवनावस्था के लक्षणों का भी नियंत्रण करने का कार्य करता है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट है अधिवृषण या फिर एपिडिडाइमिस।
देखिए, प्रत्येक जो टेस्टिस होता है उसमें एक लंबी, लगभग छः मीटर लंबी सक्रिय, इसके अलावा चपटी और अत्यधिक कुंडली नली जो होती है संलग्न रहती है, चिपकी रहती है और यह नली जो होती है यह वृषण की अपवाहक नलिकाओं के मिलने से बनती है। थर्ड देखिए, शुक्रवाहिनियां यानी वास डिफरेंस। तो अधिवृषण के नीचे ये पश्च भाग से लगभग 45 सेंटीमीटर लंबी जो होती है वास डिफरेंस निकलकर शुक्राशय तक जाती है। शुक्राशय सेमाइनल वेसाइकल्स, तो ये थैली के समान संरचनाएं होती हैं और इसमें एक क्षारीय तरल स्रावित होता है शुक्राशय से, जो कि वीर्य यानी कि वीर्य को बोलते हैं इंग्लिश में सीमेन, ठीक है। तो सीमेन का लगभग ये सिक्सटी परसेंट भाग बनाता है। सीमेन का सिक्सटी परसेंट भाग कहाँ बनता है? शुक्राशय में, सेमाइनल वेसाइकल्स में, याद रखिएगा। फिर देखिए पांचवा भाग है शिश्न यानी कि पेनिस। तो ये नर जो है मैथुनांग होता है, कॉपुलेटरी ऑर्गन होता है मेल्स का, जो कि मादा में अंडवाहिनी के आधार पर शुक्राणुओं को जमा करने का कार्य करता है। क्यों? ताकि जो है अंडों तक जो है ये शुक्राणु जो है पहुंच सके और शरीर के अंदर इसका जो है अंडों का फर्टिलाइजेशन हो सके, निषेचन की क्रिया हो सके। छठा है सहायक ग्रंथियां यानी एसेसरी ग्लैंड्स। तो ये दो प्रकार की होती है, एक होता है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड क्या होता है? वन पेयर्ड होते हैं, एक जोड़े में होते हैं, द्विपालित ग्रंथियां होती हैं। ये कहाँ खुलती हैं? मूत्रमार्ग में खुलती हैं और इसमें से विशेष रूप से गंध युक्त पतला तथा दूधिया, ठीक है, दूध जैसा तरल पदार्थ स्रावित होता है। और ये जो तरल होता है, ये जो वीर्य होता है सीमेन का, ये 25 परसेंट भाग बनाता है। अभी हमने पढ़ा ना कि 60 परसेंट भाग जो होता है कौन बनाता है? शुक्राशय। नेक्स्ट है काउपर ग्लैंड्स। क्या होता है ये? ये मूत्र मार्ग जो होता है नर में, उसके दोनों तरफ एक छोटी छोटी फ्लास्क के समान की ये संरचनाएं होती हैं। ये खुलती भी कहाँ है? मूत्र मार्ग में ही खुलती हैं, ठीक है। इनसे जो निकलने वाला स्रावित पदार्थ होता है ये कैसा होता है? श्लेष्मी होता है और साथ ही क्षारीय होता है, ठीक। और ये जो होता है ये वीर्य के साथ यानी सीमेन के साथ मिलकर उसके मार्ग को चिकना बनाता चलता है, ठीक। और इसके अलावा जो मूत्र में जो अम्लता होती है उसको भी ये नष्ट करने का कार्य करता है। अब देखिए वीर्य क्या होता है यानी कि सीमेन क्या होता है। तो ये हल्के पीले रंग का होता है, क्षारीय तरल होता है और इसमें शुक्राणु श्लेष्मक तथा सहायक ग्रंथियों के स्राव, जो भी स्रावित स्राव यानी कि जो स्रावित पदार्थ होते हैं, ठीक है। तो वीर्य में, सीमन में क्या होता है? शुक्राणु होते हैं और इसमें कुछ श्लेष्मक पदार्थ होते हैं और सहायक ग्रंथि जो हैं उनसे जो स्रावित पदार्थ हैं ये सभी उपस्थित होते हैं। और इनका कार्य क्या है? शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करना, ठीक है।
तो शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करने के लिए क्या करते हैं? एक तरल माध्यम की तरह कार्य करते हैं और जिससे कि शुक्राणुओं को स्थानांतरण जो होता है शुक्राणुओं का, वो सुरक्षित रूप से हो सके। ओके, अब हम देखेंगे स्त्री यानी कि मादा जनन तंत्र के बारे में। तो स्त्री जनन तंत्र के अंतर्गत एक जोड़ी अंडाशय, एक जोड़ी अंडवाहिनियां, एक गर्भाशय, एक होता है गर्भाशय ग्रीवा, एक योनि और बार्थोलिन की ग्रंथियां, ठीक है, और इसके अलावा बाह्य जननेंद्रियां भी आती हैं। अंडाशय क्या होता है? स्त्री के उदर गुहा में कशेरुक दंड जो होता है उसके दोनों ओर एक सफ़ेद अंडाशय उपस्थित होता है, ठीक है, एक एक सफ़ेद, अभी हमने पढ़ा ना एक जोड़ी अंडाशय होते हैं, तो एक एक होते हैं सफ़ेद रंग के अंडाशय स्थित होते हैं, जो कि एक झिल्ली के द्वारा गर्भाशय से जुड़ा होता है। अंडाशय किससे जुड़ा होता है? एक झिल्ली के द्वारा गर्भाशय से जुड़ा रहता है, है ना। एक लड़की देखिए, एक लड़की का जब जन्म होता है तो उसके जन्म के समय में ही जो है अंडाशय में हजारों अपरिपक्व, ठीक है, मतलब कि जो मैच्योर नहीं होता है अंडाणु, वो भरा रहता है। अंडाशय में जन्म से ही, लड़की के जन्म से ही अंडाणु भरे रहते हैं, लेकिन जब यौवनारंभ, यौवनावस्था जब आरंभ होती है, ठीक है, बाल्यावस्था, देखिए अंडाशय जो होते हैं वो गर्भाशय से एक झिल्ली के द्वारा जुड़े होते हैं। एक लड़की के जन्म के समय ही उसके अंडाशय में हजारों अपरिपक्व अंडाणु भरे रहते हैं और जब यौवनावस्था आती है, यौवनावस्था आरंभ होता है, तो इसमें से कुछ अंडाणु जो होते हैं वो मैच्योर होने लगते हैं, परिपक्व होने लगते हैं। नेक्स्ट है अंडवाहिनियाँ यानी कि ओविडक्ट। तो ये कुंडलित होती हैं, नालिकाकार संरचनाएं होती हैं ये, और ये जो है 10 सेंटीमीटर लंबी होती है, अंडाशय से निकलती है। इसका प्रारंभ वाला भाग जो होता है वो काफ़ी चौड़ा होता है, जिसे बोलते हैं एम्पुला, ठीक है। अंडवाहिनी का अधिकांश भाग जो होता है वो गर्भाशय या फिर फैलोपियन नली कहलाता है। इसका ऊपरी भाग होता है झालर युक्त अंडवाहिनी कीप कहलाता है और उदर गुहा में मुखिका यानी कि ओस्टियम नामक छिद्र के द्वारा ये खुलता है। गर्भाशय यानी कि यूटेरस क्या होता है? ये मादा में केवल एक ही गर्भाशय होता है और ये श्रोणी भित्ति से स्नायुओं द्वारा जुड़ा होता है, ठीक है। और ये जो गर्भाशय होता है एक पतली ग्रीवा के द्वारा, गर्भाशय ग्रीवा के द्वारा योनि में खुलता है। योनि यानी वजाइना क्या होता है? ये अत्यधिक ही सिकुड़ने और फैलने वाली नलिकाकार जो है संरचनाएं होती हैं, नलिकाकार संरचना होती है, ठीक है। और रजोधर्म स्राव के लिए यानी मेंस्ट्रुअल जो सिक्रेशन होता है उसके लिए ये मार्ग का कार्य करती हैं। ठीक है, पांचवा है सहायक ग्रंथियां। तो जो इनकी एसेसरी ग्लैंड्स होती हैं मादा में, इसके अंतर्गत एक बार्थोलिन ग्रंथि होती है और एक होती है पेरिनियल ग्लैंड्स। बार्थोलिन ग्लैंड्स और पेरिनियल ग्लैंड्स होती हैं। नेक्स्ट ग्रंथि है स्तन ग्रंथि यानी कि मैमरी ग्लैंड। तो मैमरी ग्लैंड जो होती है ये सभी मादा स्तनधारियों का एक विशेष लक्षण होता है और इसमें ग्रंथिल ऊतक और विभिन्न मात्रा में फैट होते हैं। ठीक है, जो प्रत्येक मैमरी ग्लैंड होता है, स्तन होता है, उसका जो ग्रंथिल ऊतक होता है ये 15 से 20 मैमरी लोब्स में विभक्त होता है। और इसके अलावा इसमें कूपिकाओं के गुच्छ यानी कूपिका पाई जाती है और इन्हीं कूपिकाओं से, कूपिकाओं में जो कोशिकाएं होती हैं उन कोशिकाओं से मिल्क का सिक्रेशन होता है, दूध स्रावित होता है, है ना। और फिर देखिए स्तन ग्रंथियों से जो दूध का स्रावण होता है केवल प्रसव के बाद ही, प्रसव के बाद यानी प्रसव यानी कि ऐसी लेडी की बात कर रहा है जो जिसको जो है बेबी हो, ठीक, छोटा बेबी हो, तो जब बच्चा पैदा होता है उसके बाद ही दूध का स्रावण होता है। तो अग्र पीयूष ग्रंथि होता है, पीयूष ग्रंथि के बारे में यानी जो ग्रंथि होती है उसके बारे में हमने इलेवेंथ क्लास में पढ़ाया होगा। तो पीयूष ग्रंथि होती है, तो पीयूष ग्रंथि से, पीयूष ग्रंथि के भी कई भाग होते हैं, है ना। तो जो अग्र पीयूष ग्रंथि होता है उसके द्वारा एक हार्मोन स्रावित होता है, इसका नाम है प्रोलैक्टिन। या नाम याद रखिएगा हार्मोन का, प्रोलैक्टिन हार्मोन। तो ये जो प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है, एक अन्य हार्मोन होता है, इसको इस, ये होता है पश्च पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है, जिसका नाम है ऑक्सीटोसिन। तो जो प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है ये मिल्क को, मिल्क के सिक्रेशन को उद्दीपित करता है, स्टिमुलेट करता है, प्रेरित करता है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन क्या करता है, दूध को स्तन से बाहर निकालने के लिए स्टिमुलेट करता है। ठीक है, तो ये जो दो हार्मोन है प्रोलैक्टिन और ऑक्सीटोसिन, ये याद रखिएगा इनका क्या कार्य है। प्रोलैक्टिन कहाँ से स्रावित हो रहा है, अग्र पीयूष ग्रंथि से, और ऑक्सीटोसिन पश्च पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। ओके, नेक्स्ट है गैमेटोजेनेसिस यानी कि युग्मक, युग्मक जनन। तो देखिए जननांगों में युग्मकों यानी कि गैमीट्स के बनने की क्रिया को क्या कहते हैं, युग्मक जनन कहते हैं, गैमेटोजेनेसिस कहते हैं। जननांगों में जो गैमीट्स बनता है उस बनने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं, गैमेटोजेनेसिस। ठीक है, नर में वृषण और इसके अलावा मादा में अंडाशय, ठीक है, ये गैमेटोजेनेसिस प्रक्रिया के द्वारा क्रमशः नर में क्या बनता है, नर युग्मक बनता है, मेल गैमेट्स बनता है, ठीक है, मेल गैमेट्स यानी कि शुक्राणु स्पर्म, और मादा में फीमेल गैमेट्स या फिर अंडाणु बनता है, ठीक है। गैमेटोजेनेसिस की प्रक्रिया के द्वारा नर में जो होता है वृषण और मादा में होते हैं अंडाशय, ठीक। तो वृषण के द्वारा क्या बनता है, नर युग्मक बनता है, जिसे बोलते हैं शुक्राणु बोलते हैं, स्पर्म बोलते हैं, और मादा में बनते हैं अंडाणु यानी कि ओवम बनता है। चलिए नेक्स्ट है शुक्र जनन यानी कि स्पर्मेटोजेनेसिस। तो देख लेते हैं क्या होता है। तो ये प्रक्रिया जो होती है स्पर्मेटोजेनेसिस की, ये वृषण की शुक्र जनन नलिकाओं में यानी कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में होती हैं। याद रखिएगा बेटा, स्पर्मेटोजेनेसिस कहाँ होती हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में होती हैं, वृषण की शुक्रजन कोश, शुक्रजन नलिकाओं में, ठीक है। स्पर्मेटोजेनेसिस की गुणन प्रवस्था जो होती है उसमें जनन उपकला की कोशिकाओं में बार बार समसूत्री विभाजन होता है, माइटोटिक डिवीजन होता है, ठीक है। बार बार समसूत्री विभाजन के द्वारा शुक्राणु जनन कोशिकाएं यानी कि स्पर्मेटोगोनिया बनती हैं, स्पर्मेटोगोनिया का निर्माण होता है। जब ये वृद्धि अवस्था में होती हैं, वृद्धि प्रावस्था में क्या होता है, शुक्राणु जनन कोशिकाएं जो होती हैं स्पर्मेटोगोनिया, ये पोषक पदार्थ एकत्रित करके प्राथमिक प्रशुक्राणुजनन यानी कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स का निर्माण करती हैं, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स का निर्माण करती हैं, ओके। परिपक्व अवस्था में जब ये पहुंचती हैं, मैच्योर फेज में जब होती हैं, तो फिर इनमें होता है अर्धसूत्री विभाजन होता है, मियोसिस की प्रक्रिया होती है। तो अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा फिर स्पर्मेटिड्स का निर्माण हो जाता है, ठीक है, स्पर्मेटिड्स का निर्माण हो जाता है। स्पर्मेटिड्स जो है वो शुक्राणु में परिवर्तित हो जाते हैं। तो जो स्पर्मेटिड के द्वारा जो शुक्राणु में परिवर्तन होता है उसी प्रक्रिया को बोलते हैं स्पर्मियोजेनेसिस, ठीक है। यहाँ फिगर में देखिए प्राइमोर्डियल जर्म सेल है, इसमें माइटोटिक डिवीजन हुआ तो स्पर्मेटोगोनियल स्टेम सेल का निर्माण होता है, ठीक है, टू एन है ये। फिर इसमें माइटोटिक डिवीजन हो रहा है तो स्पर्मेटोगोनियम का निर्माण हो रहा है, है ना। माइटोटिक डिवीजन हुआ, असूत्री विभाजन, सॉरी समसूत्री विभाजन, ठीक है, तो समसूत्री विभाजन हुआ है तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स का निर्माण हो रहा है, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था ना प्राथमिक प्रशुक्राणुजन बना बनता है, तो ये जो बन रहा है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स बन रहा है। फिर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स जब मैच्योर हो जाता है, परिपक्व जब फ़ेज़ में पहुँच जाता है, मैच्योर फ़ेज़ में इसमें होता है अर्धसूत्री विभाजन। देखिए लिखा है मियोसिस फ़र्स्ट। मियोसिस फ़र्स्ट होता है तो क्या होता है, अर्धसूत्री, यानी कि गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। समसूत्री में क्या होता है कि गुणसूत्रों की संख्या समान रहती थी। देखिए टू एन है तो माइटोटिक डिवीज़न हो रहा है तो टू एन ही है नेक्स्ट सेल में। देखिए ये जो सेल है, पहला देखिए स्टार्ट, देखिए स्टेम सेल जो है स्पर्मेटोगोनियल स्टेम सेल, गुणसूत्रों की संख्या टू एन है। माइटोटिक डिवीज़न हुआ, स्पर्मेटोगोनियम में भी कितना है, टू एन है। फिर माइटोटिक डिवीज़न हुआ तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स का निर्माण होता है। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में भी गुणसूत्रों की संख्या क्या है, टू एन ही है। जब इसमें मियोसिस हो रहा है, अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है तो टू एन से एन हो जा रहा है, यानी कि गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जा रही है, है ना। इसको बोलते हैं सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स। फिर देखिए इसमें फिर से मियोसिस हो रहा है, तो एक बार मियोसिस ऊपर हो रहा है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में, फिर हो रहा है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में। तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में जो अर्धसूत्री विभाजन हुआ उसको हम बोलते हैं मियोसिस फ़र्स्ट। दोबारा अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है तो इसको हम बोलेंगे मियोसिस सेकेंड। ठीक, तो फिर एन से फिर से एन का निर्माण हो रहा है, जो सेल्स बन रही हैं उसमें भी गुणसूत्रों की संख्या क्या है, आधी ही दिख रही है, जिसको बोलते हैं हम अर्ली स्पर्मेटिड वन बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं इसे, अर्ली स्पर्मेटिड, यानी कि प्रशुक्राणु। स्पर्मेटिड यानी कि प्रशुक्राणु। फिर हमने पढ़ा था कि ये जो प्रशुक्राणु होते हैं यही परिवर्तित होकर क्या बनाते हैं, स्पर्म बनाते हैं, शुक्राणुओं का निर्माण करते हैं। तो ये स्पर्मेटिड के द्वारा शुक्राणुओं में परिवर्तित होने की जो घटना होती है उसे ही कहते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। ठीक है, स्पर्मेटिड से स्पर्म का निर्माण हो रहा है। तो ये फिगर बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्पर्मेटोजेनेसिस में। तो इस फिगर को आपको बनाना आना चाहिए कि क्या प्रक्रिया पहले होती है। ओके, जर्म सेल है, है ना, स्टार्टिंग हमने देखा प्रीमोर्डियल जर्म सेल है। जर्म सेल में क्या हुआ, माइटोटिक डिवीजन हुआ। माइटोटिक डिवीजन के बाद फिर क्या हो रहा है, स्पर्मेटोगोनियल स्टेम सेल का निर्माण हो रहा है। फिर इसमें माइटोटिक डिवीजन हुआ तो स्पर्मेटोगोनियम बना। स्पर्मेटोगोनियम में फिर से माइटोटिक डिवीजन हो रहा है तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स का निर्माण हो रहा है। इस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में मियोसिस फर्स्ट होता है तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स बनते हैं। फिर सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में फिर मियोसिस सेकेंड होता है तो अर्ली स्पर्मेटिड बनते हैं और जो विकसित हो जाते हैं और स्पर्म का निर्माण करते हैं।
नेक्स्ट लाइन है, देखिए, जिस प्रक्रिया के द्वारा स्पर्म शुक्रजनन नलिकाओं से मोचित होते हैं, मोचित होना यानी कि रिलीज़ होना, निकलना, ठीक है, तो उस प्रक्रिया को बोलते हैं वीर्य सेचन यानी कि स्पर्मिएशन बोलते हैं। स्पर्म का शुक्रजनन कोशिकाओं से निकलना क्या कहलाता है? स्पर्मिएशन कहलाता है। किशोरावस्था में यानी कि यौवनावस्था के दौरान क्या होता है? गोनाडोट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन जो होता है, शॉर्ट में इसको बोल लिखते हैं G N R H, gonadotropic releasing hormone, तो इसके सिक्रेशन में काफ़ी वृद्धि हो जाती है, जिसके कारण स्पर्मिएशन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, ठीक है। गोनाडोट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन के कारण अग्र पीयूष ग्रंथि यानी कि जो पीयूष ग्रंथि अभी हमने देखा ना कि कई भाग होते हैं, उसके तीन भाग होते हैं, तो पीयूष ग्रंथि का जो आगे वाला भाग होता है अग्र पीयूष ग्रंथि, उससे दो हार्मोन निकलते हैं, दो गोनाडोट्रोपिक हार्मोन निकलते हैं। एक है एलएच जिसको बोलते हैं ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, और दूसरा होता है एफएसएच यानी कि फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। तो ये एलएच और एफएसएच स्रावित होने लगता है अग्र पीयूष ग्रंथि से। एलएच जो होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ये लीडिंग कोशिकाओं पर कार्य करता है, ठीक है, किस पे कार्य करता है? लीडिंग कोशिकाओं पर, और एंड्रोजन्स को एंड्रोजन्स के संश्लेषण को उद्दीपित करने का कार्य करता है। इसके बदले में एंड्रोजन जो होता है ये स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया को उद्दीपित करता है। जो अभी हमने देखा स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया, उस प्रक्रिया को ये क्या करता है? स्टिमुलेट करता है, उद्दीपित करने का काम करता है, ठीक है, जो कि शुक्राणु जनन स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया में सहायता करते हैं। तो यहाँ पे हमें ये याद रखना है कि जो हार्मोन कौन से हैं, गोनाडोट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन कौन से हैं, एलएच और एफएसएच कहाँ स्रावित होते हैं? अग्र पीयूष ग्रंथि से, ठीक है। एलएच किस पे कार्य करता है? लीडिंग सेल्स पर, और एफएसएच जो है ये कहाँ काम करेगा? सर्टोली कोशिकाओं पर, सर्टे, सर्टोली सेल्स पर कार्य करता है। नेक्स्ट हेडिंग है मनुष्य में शुक्राणु यानी कि स्पर्म इन मेंस। ये क्या होते हैं कि प्रत्येक शुक्राणु जो होते हैं वो दो मुख्य भाग होते हैं इसमें, शीर्ष तथा पूंछ, और ये आनुवांशिक पदार्थों युक्त सूक्ष्म संरचनाएं होती हैं, और इसमें एक लंबी पूंछ होती है जिसके पूंछ की सहायता से तैरकर मादा जनन कोशिका तक पहुंचता है, है ना, और नर युग्मक होता है ये।
फोर मिलीलीटर वीर्य जो होता है सीमेन, उसमें 90 मिलियन स्पर्म होते हैं। फोर मिलियन वीर्य में, सीमेन में कितने होते हैं? लगभग 90 मिलियन शुक्राणु होते हैं, ठीक है। तो शुक्राणु के ऐसे तो दो भाग होते हैं, लेकिन इनमें तीसरा भाग भी पाया जाता है। तो तीन भाग में ये विभाजित हो जाते हैं, जैसे कि पहला है सिर यानी कि हेड, दूसरा है मध्य खंड यानी कि मिडिल पीस, और चौथा सॉरी तीसरा है पूंछ यानी कि टेल्स। हेड क्या होता है? हेड इनका चम्मच के आकार का होता है, चौड़ा भाग होता है, और इनमें जो केंद्रक होता है उसमें न्यूक्लियस यानी केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस, इसके अंतर्गत इसके अंदर गुणसूत्र भरे होते हैं, क्रोमोसोम होते हैं। सिर के शीर्ष भाग पर एक विशेष प्रकार की संरचना होती है जिसे बोलते हैं एक्रोसोम, जो कि निषेचन के लिए सहायक संरचना होती है। मिडल पीस क्या होता है? तो ये सिर से लेकर ग्रीवा तक यानी ग्रीवा यानी कि गर्दन तक जुड़ा हुआ भाग होता है। ग्रीवा के अंदर उपस्थित जो दो तारक केंद्र होते हैं, सेंट्रियोल्स होते हैं, इसमें से पिछले तारक केंद्र से बना एक लंबा अक्षीय तंतु इनके मध्य में स्थित रहता है। इसके चारों ओर सर्पिलाकार रूप में समस्त माइटोकॉन्ड्रिया एक आवरण के रूप में पाया जाता है। पूंछ देखिए, टेल जो होता है ये अक्षीय तंतु मध्य खंड में ही अनवरत पूंछ में भी लगा रहता है और अंतिम खंड में यह तंतु कोशिका द्रव्य से ढका हुआ नहीं होता है और इसे हम कहते हैं इंड पीस। यहाँ आपकी बुक में ह्यूमन स्पर्म का फिगर दिया हुआ है। देखिए नीचे है, नीचे का भाग है टेल पार्ट है, ठीक है। बीच में देखिए मिडल पीस है, मध्य भाग, सबसे ऊपर है हेड भाग है। अभी हमने पढ़ा कि जो हेड होता है कैसा होता है, चम्मच के आकार का होता है ना सिर इसका दिख रहा होगा, और इसके ऊपर जो है एक्रोसोम नामक संरचना पाई जाती है, ठीक है। न्यूक्लियस होता है मिडल में और नेक, नेक में देखिए बेसल बॉडी अटैच होती है, माइटोकॉन्ड्रिया से घिरा होता है मिडल पीस। फिर टेल वाला पार्ट देखिए, मध्य भाग से ही, अभी हमने पढ़ा ना कि मध्य भाग से ही टेल का विकास स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है अंडजनन यानी कि ऊजेनेसिस। तो एक परिपक्व मादा युग्मक के निर्माण की प्रक्रिया को बोलते हैं अंडजनन यानी कि ऊजेनेसिस। ओके, तो अंडजनन की शुरुआत होती है भ्रूणीय परिवर्धन चरण के दौरान।
जब कई मिलियन मातृ युग्मक कोशिकाएं मदर गैमेट सेल जो होती हैं यानी कि ओगोनिया प्रत्येक भ्रूणी अंडाशय के अंदर विनिर्मित होने लगती हैं। विनिर्मित यानी कि निर्माण होने लगता है इनका, ठीक है। जब एक बालिका का जन्म होता है तो उसके जन्म के समय ही अंडाशय की जो वल्कीय पीठिका होती है, कॉर्टिकल स्ट्रोमा होती है, उसमें लगभग दो से बीस लाख तक ओगोनिया और प्राथमिक अंडक कोशिकाएं यानी कि प्राइमरी oocytes होती हैं, है ना। तो अभी हमने जब हम मादा जनन अंग पढ़ रहे थे तभी हमने पढ़ा था ना कि एक जो होती है बालिका में जन्म के समय ही अंडाणु होते हैं और जब वो यौवनावस्था में पहुंचती है तो क्या होता है कि एक एक अंडाणु जो होता है वो विकसित होने लगता है, उनमें से कुछ अंडाणु जो होते हैं वो विकसित होने लगते हैं, ठीक। तो वही चीज़ यहाँ भी लिखी गई है। फिर देखिए, लेकिन वो उसमें से कुछ क्या होते हैं वो नष्ट भी हो जाते हैं, है ना। तो उनमें से देखिए एक स्त्री के पूरे जीवन काल में लगभग 400 कोशिकाओं के अंडाणुओं में परिपक्वन होता है। बनते देखिए कितने हैं, होते मतलब कितने हैं, दो से बीस लाख तक होते हैं, लेकिन परिपक्वन कितना, कितने का होता है, लगभग 400 कोशिकाओं का। और शेष का क्या हो जाता है, पतन हो जाता है, यानी शेष जो होती हैं वो नष्ट हो जाती हैं। तो इस परिपक्वन की प्रक्रिया को, ठीक है, यानी कि जो अंडाणुओं का परिपक्वन होता है उन अंडाणुओं की परिपक्वन की प्रक्रिया को ही बोलते हैं अंडजनन, यानी कि ओजेनेसिस कहते हैं। प्राइमरी एक सेल जो होती है उसके चारों ओर एक चपटी शल्की यानी कि स्क्वामस फॉलिकुलर सेल्स के इकहरे स्तर का आवरण होता है। प्राइमरी अंडक कोशिका के चारों ओर क्या होती है, एक चपटी शल्की पुटिका कोशिका, पुटिका कोशिका को बोलते हैं फॉलिकुलर सेल, ठीक है। तो एक फॉलिकुलर सेल्स का आवरण होता है, इस आवरण को ही बोलते हैं प्रारंभिक पुटिका, फॉली प्राइमोर्डियल फॉलिकल्स। फिर देखिए प्राइमरी फॉलिकल जो होता है इसमें कणिकामय कोशिकाओं के अधिक परतों द्वारा आवृत हो जाने से एक नए थीकल लेयर से ये घिर जाते हैं, ठीक है। प्रारंभ में एक ही लेयर होता है, ओके। फिर क्या होता है, कणिकामय कोशिकाओं के अधिक परतों से घिरने लगता है, ये ग्रेनुलर सेल्स के अधिक परतों के द्वारा ये घिरने लगता है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं, हाँ, तो इसे हम बोलते हैं थीकल लेयर। जो ये लेयर बन जाती है इनके चारों, उसके क्या बोलेंगे हम, थीकल लेयर, जिसे कि सेकेंडरी फॉलिकल्स कहते हैं। जब इस तरीके से निर्माण हो जाता है इनका तो इसे हम क्या कहेंगे, सेकेंडरी फॉलिकल्स कहते हैं। सेकेंडरी फॉलिकल क्या होता है, जल्द ही थर्ड फॉलिकल में चेंज हो जाता है, है ना। थर्ड फॉलिकल के अंदर क्या होता है, प्राइमरी oocytes के आकार में वृद्धि होती है। सेकेंडरी फॉलिकल किसमें चेंज होता है, थर्ड फॉलिकल में, जिसके अंतर्गत क्या होती है, जिसके अंदर अंदर आकार में वृद्धि होने लगती है, है ना। और इनका जो है आकार में वृद्धि हो जाती है और इनका पहला अर्धसूत्री विभाजन कंप्लीट हो जाता है।
थर्ड फॉलिकल क्या होता है? थर्ड फॉलिकल आगे चलकर एक परिपक्व यानी कि मैच्योर या फिर ग्राफी, ग्राफियन फॉलिकल में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, याद रखिएगा थर्ड फॉलिकल कहाँ चेंज हुआ? ग्राफियन फॉलिकल्स में। चलिए नेक्स्ट लाइन देखिए, सेकेंडरी oocytes अपने चारों ओर एक नई झिल्ली का निर्माण कर देता है जिसे हम कहते हैं जोना पेलुसिडा। याद रखिएगा नाम, पारदर्शी आव अंडावरण यानी कि जोना पेलुसिडा। सेकेंडरी oocytes के चारों ओर जो झिल्ली बनती है उसे हम कहते हैं जोना पेलुसिडा, है ना। अब देखिए ग्राफियन फॉलिकल्स जो होती है, ग्राफियन फॉलिकल्स फट जाती है और सेकेंडरी oocytes यानी कि अंडा, अंडाणु को अंडाशय में रिलीज कर देती है। मोचित करना है पता है ना, रिलीज कर देती है यानी कि छोड़ देती है। इसी प्रक्रिया को बोलते हैं ओव्यूलेशन। ओके, ग्राफियन फॉलिकल जब फटकर सेकेंडरी oocytes को यानी कि अंडाणुओं को अंडाशय में छोड़ देती है, रिलीज कर देती है, तो इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं ओव्यूलेशन। फिर देखिए सेकेंडरी oocytes होता है, ओव्यूलेशन जब हो जाता है इसके पश्चात ये अंडवाहिनी में प्रवेश कर जाता है और जब शुक्राणु इसमें प्रवेश करता है तब इसमें अर्धसूत्री विभाजन सेकेंड हो जाता है, है ना। जब स्पर्म के द्वारा जब इनका फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो उसकी कौन सी प्रक्रिया होती है, इसमें फिर मियोसिस सेकंड हो जाता है। तो इस प्रकार से एक द्वितीय अंडक से, सेकेंडरी oocyte से एक छोटा द्वितीय ध्रुवीय पिंड, सेकेंडरी पोलर बॉडी और एक बड़ा अंड कोशिका ओवम का निर्माण हो जाता है। तो इस प्रकार से oogenesis की प्रक्रिया कंप्लीट होती है। oogenesis की प्रक्रिया हम कहेंगे क्या होता है, एक परिपक्व मैच्योर मादा युग्मक के निर्माण की प्रक्रिया को ही बोलते हैं oogenesis. चलिए oogenesis का हम फिगर देख लेते हैं। पहला देखिए स्टार्ट से देखिए, प्राइमोर्डियल जर्म सेल है, माइटोटिक डिवीजन हुआ, ओगोनियम का निर्माण हुआ। ठीक है, ओगोनियम में फिर माइटोटिक डिवीजन हो रहा है तो क्या बन रहा है, प्राइमरी oocytes बन रहा है, है ना। प्राइमरी oocytes देखिए लिखा हुआ है प्रेजेंट एट बर्थ, यानी जन्म से ही प्रेजेंट होता है। Arrest in prophase of meiosis first, यानी कि ये जो प्राइमरी oocytes होते हैं जो जन्म से होते हैं, जन्म से ही उपस्थित होते हैं, वो किसमें रहते हैं, प्रोफेज में, है ना। मियोसिस फर्स्ट की प्रोफेज अवस्था में ही ये होते हैं। फिर देखिए completion of meiosis first and onset of meiosis second, क्या बन रहा है, जब मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड हो गया तो उसकी क्या बन रहा है, एक फर्स्ट पोलर बॉडी का निर्माण हो रहा है, साथ ही सेकेंडरी oocytes बन रहा है। ठीक है, सेकेंडरी oocytes किसमें रहता है, मेटाफेज में, है ना, मेटाफेज में रहता है ये।
इसके अलावा जो सेकेंडरी oocytes है, इसके, इसमें फिर ओव्यूलेशन की प्रक्रिया होती है, स्पर्म एंट्री कर जाता है। जब स्पर्म एंट्री कर गया, ठीक, तो क्या बन रहा है, देखिए सेकेंड पोलर बॉडी है यहाँ पे और कंप्लीशन ऑफ मियोसिस सेकेंड। जब स्पर्म इसमें एंट्री हो रहा है, स्पर्म का अंडाणु में जब एंटर हो रहा है तो क्या हो रहा है, फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया होती है और मियोसिस सेकंड होता है, ठीक है। अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय फेज जो होता है इसका ये कंप्लीट होता है। ओके, तो इस प्रकार से क्या होता है, ऊजेनेसिस की प्रक्रिया होती है। लेकिन जब अब ये बात आती है कि जब स्पर्म एंटर ना होता है तो क्या होता है, जब स्पर्म इसमें एंटर नहीं होता है तो क्या होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाती है। यानी कि ये जो होते हैं इनके फॉलिकल्स जो होते हैं, इनके वॉल्स जो होते हैं वो टूट जाते हैं और ये मेंस्ट्रुअल साइकिल के द्वारा ये बाहर मेंस्ट्रुअल साइकिल चलने जाता है और ये शरीर के बाहर छोड़ दिए जाते हैं। ओके, तो मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। ओके, तो जिस प्रकार से स्पर्मेटोजेनेसिस की जो फिगर है और काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, उसी प्रकार से ऊजेनेसिस की प्रक्रिया भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, है ना। तो इसका फिगर भी आप लोग तैयार करेंगे, फिगर बहुत ही इम्पॉर्टेंट है।